Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम class 4 science का चैप्टर Reproduction in Animals करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझाऊंगी, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप class 4 science का कोई और चैप्टर देखना चाहते हैं तो हमारे Learning Notebook पर जरूर जाएं, वहां हमने class 4 science का पूरा सिलेबस कवर करा हुआ है। और अगर स्टूडेंट्स आप हमसे कोई वीडियो रिक्वेस्ट करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स और व्हाट्सएप ग्रुप्स को अभी ज्वाइन करें। So let's see what all topics we are going to cover today in this video. First, we will understand what is reproduction. Then we will move to animals that produce babies, animals that lay eggs. उसके बाद स्टूडेंट्स हम लाइफ साइकिल्स पढ़ेंगे। किस किस की? Life cycle of a hen, life cycle of a frog, of a fish, of a butterfly. और आखिरी में मैं आपके साथ करूंगी इस चैप्टर के कुछ important questions. So let's start with our first topic and understand what is reproduction. The process by which animals produce their young ones is called reproduction. तो Reproduction किसे कहते हैं? वो प्रोसेस जिससे Animals अपने babies पैदा करते हैं, उस प्रोसेस को कहते हैं Reproduction. यंग वंस यानी उनके babies. अब कुछ Animals तो सीधे babies यानी कि यंग वंस उनके जैसे दिखने वाले बच्चे पैदा करते हैं, पर कुछ Animals ऐसे होते हैं जो पहले eggs देते हैं और फिर उन eggs में से बच्चे निकलते हैं। आपने देखा होगा जैसे कि हम human beings, dogs, horses, lions, हम सब we give birth to our young ones. जब हमारे babies होते हैं तो वो सीधा यंग वंस होते हैं, दैट मीन्स कि हमारे जैसे दिखने वाले होते हैं, राइट? पर अगर हम बात करें जैसे कि बर्ड्स की, फिशेस की, insects, all of them they lay eggs. वो पहले eggs देते हैं and then young ones hatch from these eggs, और फिर babies निकलते हैं उन eggs में से। हैच यानी वो धीरे-धीरे eggs में से निकलते हैं। वो जब एग टूटता है, फूटता है, उसमें से निकलते हैं फिर यंग वंस। अब हम बात करते हैं Animals की that produce babies. Animals that give birth to babies and feed them on their milk are called mammals. तो अभी मैंने आपको बताया कि Reproduction क्या होता है। फिर हमने देखा कि भाई कुछ Animals तो ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली babies पैदा करते हैं और कुछ eggs देते हैं पहले।
तो Animals जो डायरेक्टली babies को बर्थ देते हैं और फिर उन babies को अपना मिल्क पिलाते हैं, अपना दूध पिलाती है माँ उनकी, उन Animals को कहते हैं मैमल्स। ये लिखा है ना मैंने इधर, mammals. Mother feed their young ones on their own milk. यही बात मैंने यहाँ बता रही हूँ कि जो मदर होती है Animals की, जो उसमें जो फीमेल होती है, वो अपने यंग वंस को, अपने babies को खुद अपना दूध पिलाती है, right. Next point is that mammals are most developed amongst animals. तो ये जो मैमल्स होते हैं जो डायरेक्टली babies को बर्थ दे रहे हैं और उन्हें अपना दूध पिलाते हैं, इन्हें सबसे ज्यादा डेवलप्ड माना जाता है सारे Animals. स्टूडेंट्स, हम ह्यूमन बीइंग्स भी मैमल्स ही हैं, हम भी डायरेक्टली बेबी को, अ, बर्थ देते हैं, हम भी उन्हें अपना दूध पिलाते हैं, तो हम ह्यूमन बीइंग्स भी मैमल्स ही हैं। अब एग्जाम्पल्स देखिए, human beings, tigers, dogs, horses, cats, all these are mammals. और आपको इस बात को जानकर हैरानी होगी कि ये जो वेल्स और डॉल्फिन्स भी हैं, ये भी मैमल्स ही हैं। Though they look like fish but they are mammals. तो वेल्स और डॉल्फिन्स जो होती हैं वो चाहे दिखती fish की तरह हैं बट वो भी मैमल्स ही होती हैं। Now next, animals that lay eggs. तो इसमें हम सबसे पहले बर्ड्स की बात करेंगे। हम अपने आसपास बहुत से बर्ड्स देखते हैं, वो अंडे देते हैं, और I think सबसे कॉमन बर्ड जो हमें पता है जो अंडे देता है वो है hen, क्योंकि हम वो eggs खाते भी हैं। तो ये सबसे पहले हम इन्हीं बर्ड्स की बात करते हैं। Birds reproduce by laying eggs. Birds reproduce करते हैं eggs देने पर, राइट, eggs देते हैं वो रिप्रोड्यूस करने के लिए। Birds sit on the eggs to keep them warm. This process is called incubation. अब जब वो अंडे देते हैं तो ऐसा नहीं है अंडे देते ही उसमें से बच्चे निकल आए, ऐसा नहीं होता। वो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। पहले बर्ड्स ने जब अंडे दिए हैं फिर बर्ड्स को उन अंडों पे बैठना पड़ता है, उन अंडों को सेकना पड़ता है, वार्म रखना पड़ता है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं incubation. And egg provides all the nutrients to the embryo, that is baby bird inside. और जो एग के अंदर एम्ब्रियो होता है, यानी जो बेबी बर्ड बन रहा है, उसको न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलते हैं? जो एग होता है वो खुद ही उस एम्ब्रियो को सारे न्यूट्रिएंट्स देता है, जैसे कि प्रोटीन्स हैं, फैट्स हैं, वो सब एम्ब्रियो को एग से मिलते हैं।
And then this embryo develops into chick. ये जो एम्ब्रियो होता है ये धीरे धीरे चिक में बदलता है, यानी यंग वन जो चिक होता है उसमें डेवलप होना शुरू हो जाता है। And this egg hatches in 21 days and the chick comes out of the egg. और ये एग हैच होता है, यानी ये अपने आप से टूटता है कितने दिनों में? 21 डेज में। और फिर इसमें से क्या निकलता है? चिक। बर्ड्स के बेबी यानी चिक्स, चिक्स निकलते हैं इसके अंदर से। अब देखिए यहाँ पे ये मैं आपको एक Lifecycle दिखा रही हूँ। ये Lifecycle है एक हेन की। सबसे पहले एक ये एडल्ट हेन है, इसने ये eggs दिए, ये अंडे दिए। अब इन अंडों को वो क्या कर रही है, ये देखिए यहाँ पे इन अंडों को वो वार्म रख रही है, उनके ऊपर बैठी हुई है। यानी ये प्रोसेस कौन सा हुआ? ये प्रोसेस हुआ इंक्यूबेशन। और इस प्रोसेस के दौरान जो एम्ब्रियो है, जो बेबी बर्ड है, उसको सारे न्यूट्रिएंट्स एग से ही मिल रहे हैं, राइट। और फिर थोड़ी थोड़ी, अ, जब अराउंड 21 डेज के बाद ये जो एग होता है ये हैच हो जाता है और इसमें से क्या बाहर निकला? इसमें से बाहर निकला ये चिक। और ये चिक फिर बड़ा होके क्या बन जाता है? एडल्ट हैन। और फिर से वो eggs देते हैं। तो ऐसे करके ये पूरी ये साइकिल चलती रहती है, राइट। ये साइकिल है एक, इसे कहते हैं Lifecycle of a hen. तो स्टूडेंट्स अभी मैंने आपको बताया कि एग सारे न्यूट्रिएंट्स देता है एम्ब्रियो को। तो आइए मैं आपको डिफरेंट पार्ट्स ऑफ एग समझाती हूँ। ये देखिए, ये एक एग है, ये आ, अंदर से बेसिकली मैं अंदर से आपको सारा दिखा रही हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं ये जो आउटर कवरिंग होती है। जब आप एग देखते हो, आप देखते हो ना व्हाइट कलर का एग है, तो जो सबसे बाहरी जो कवरिंग होती है, आउटर, आउटर कवरिंग, उसे कहते हैं एग शेल। तो ये एग शेल कैसा होता है? It is hard and protective shell which covers the egg. तो ये जो एग शेल होता है ये हार्ड होता है और ये एक तरीके का प्रोटेक्टिव शेल है, ये प्रोटेक्शन दे रहा है पूरे एग को, ठीक है। अब नेक्स्ट जो पोर्शन होता है, जो पार्ट होता है एग का, वो ये होता है। ये जो, ये जो होता है ना, आप जब एग को तोड़ते हैं तो हम देखते हैं ये व्हाइट जो पोर्शन है एल्ब्यूमेन, इसको क्या कहते हैं? एल्ब्यूमेन। ये जेली लाइक सब्सटेंस होता है। Inside the egg there is white jelly like substance known as albumen, ठीक है। अब इसका क्या काम है? It protects the embryo from shocks and provide water. इसके दो काम हैं। एक तो क्योंकि ये जेली लाइक होता है तो ये पानी प्रोवाइड करता है, ठीक है, एम्ब्रियो को ये पानी इससे मिलता है एल्ब्यूमेन से। दूसरा क्या होता है कि सपोज करो कि अगर एग को एग गिर गया तो ये उसको टूटने से बचाएगा। ये jelly like, white jelly like substance है, तो इसके ये दो काम है कि ये एम्ब्रियो को शॉक से भी बचाता है और उसे पानी भी देता है।
और तीसरा पार्ट एग का होता है ये येलो कलर का, इसको क्या कहेंगे? Egg yolk. Inside the albumen there is yellow coloured part which is the egg yolk. ठीक है, ये जो एग योक होता है ये एल्ब्यूमिन के अंदर है and it is very rich in minerals, fats and vitamins. इसके पास सारे न्यूट्रिएंट्स हैं ये मिनरल्स, फैट, विटामिन्स, और ये फूड प्रोवाइड करता है एम्ब्रियो। ठीक है, एम्ब्रियो कहाँ होता है? इसके एग योक के बिल्कुल बीच में, यहाँ पे होता है एम्ब्रियो। तो एम्ब्रियो को इस तरह से एग से खाना मिलता है, उसको फूड भी मिलता है और उसको पानी भी मिलता है। फूड मिल रहा है एग योक से और पानी मिल रहा है एल्ब्यूमिन से। ठीक है, अब समझ में आया आपको जब मैंने आपको कहा कि भाई एम्ब्रियो को सारे न्यूट्रिएंट्स एग से ही मिलते हैं, तो इस तरह से मिलते हैं उसको। Now we will, uh, learn about the animal that lay eggs, which is frog. अब दूसरे टाइप ऑफ एनिमल की बात कर रहे हैं। अभी हमने बर्ड्स के बारे में पढ़ा, अब हम बात करेंगे frog के बारे में। A frog lays a cluster of eggs in a safe place in water. जो फ्रॉग्स होते हैं वो बहुत सारे अंडे एक साथ देते हैं और एक सेफ प्लेस में जाके देते हैं पानी। ऐसा क्यों? क्योंकि जो उनके अंडे होते हैं उनमें से काफी सारे अंडे दूसरे Animals, दूसरी फिशेस खा जाती हैं, तो इसलिए जो फ्रॉग्स होते हैं बहुत सारे अंडे देते हैं एक साथ। Cluster of frog eggs is known as spawn, और इनके इस क्लस्टर ऑफ एग्स को क्या कहते हैं? Spawn. About 3 weeks later baby frogs come out of eggs, they are called tadpoles. तो अब जब अंडे दे दिए हैं उसके 3 हफ्ते बाद बेबी फ्रॉग्स उसमें से एग्स में से बाहर निकलते हैं। ठीक है, छोटे-छोटे फ्रॉग्स, बेबी फ्रॉग्स उनमें से बाहर निकलते हैं। उनको क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं टैडपोल्स। और ये टैडपोल्स कैसे दिखते हैं? They look like tiny fish and breathe through gills. वो टैडपोल्स देखने में छोटे-छोटे fish जैसे दिखते हैं और क्योंकि ये पानी में रहते हैं तो ये ब्रीथ करते हैं अपने गिल्स के through. And then these tadpoles gradually lose their tail and develop legs and then changes into adult frog. तो फिर ये टैडपोल्स धीरे-धीरे इनकी टेल जो होती है वो गायब होनी शुरू हो जाती है और ये लेग्स डेवलप करते हैं और फिर धीरे-धीरे ये पूरे एक एडल्ट frog बन जाते हैं। ठीक है, तो ऐसे होता है, ऐसे इनके बच्चे निकलते हैं एग्स में से और वो कैसे पूरे frog बनते हैं। आइए इसी को मैं आपको Lifecycle, इसे कहते हैं Lifecycle of a frog, इस डायग्राम के थ्रू दोबारा समझाती हूँ। तो देखिए एक एडल्ट frog ने एक क्लस्टर ऑफ एग्स यानी बहुत सारे अंडे दिए।
अब उन अंडों में से कुछ ही अंडे बचते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था बाकी अंडे दूसरे Animals दूसरी fish खा जाती हैं। तो ये कुछ अंडे बचे। अब तीन हफ्ते बाद ये अंडे हैच हुए और इनमें से क्या निकले, ये टैडपोल्स निकले। टैडपोल्स कहते हैं, ये देखिए fish जैसे लग रहे हैं, छोटी fish जैसे ये, ठीक है। अब धीरे धीरे ये बड़े होने लगते हैं, ठीक है, इनके ये अपनी टेल छोड़ने लगते हैं और लेग्स बनाना शुरू करते हैं, इनके लेग्स डेवलप होना शुरू होते हैं और धीरे धीरे ये क्या बन जाते हैं, पूरे एक frog. और फिर ये एडल्ट frog बन के फिर ये eggs देते हैं, राइट। तो इस तरह से ये Lifecycle frog की चलती रहती है। अब हम बात करेंगे fish की। Fish भी ऐसे Animals होते हैं जो eggs देते हैं। A fish lays a cluster of eggs in a safe place in water. Similar like frogs, fish also gives a cluster of eggs. ठीक है, बहुत सारे eggs एक साथ देती हैं वो, और उनके cluster of eggs को भी क्या कहते हैं, स्पॉन ही कहते हैं। And then baby fish hatch from these eggs and grow into a fry. फिर कुछ टाइम बाद इन eggs में से निकलती हैं बेबी fish और वो क्या कहलाती हैं, वो ग्रो होके कहलाएँगी फ्राई। छोटी छोटी fish निकलती हैं जिन्हें कहा जाता है fry. And a fry grows into an adult fish, और फिर वो जब बड़ी होती हैं तो वो बन जाती हैं एडल्ट fish. सिंपल सी Lifecycle है fish की। ये देखिए एक एडल्ट fish ने दिए बहुत सारे eggs. अब इन eggs में से क्या निकला, बेबी fish जो कहलाती है फ्राई, ठीक है। और ये फ्राई ग्रो होके क्या बन जाती है, एडल्ट fish, फिर से वो eggs देती है। तो ऐसे Lifecycle चलती रहती है fish की। Now let's learn about reptiles. They also lay eggs. Reptiles like lizards, snakes lay their eggs on ground. अब जो रेप्टाइल्स होते हैं जैसे कि लिजर्ड्स हो गई, स्नेक्स हो गए, ये ग्राउंड पे, जमीन पर eggs देते हैं। They do not sit on eggs to keep them warm. और वो बर्ड्स की तरह अपने eggs पे बैठते नहीं है उनको वार्म करने के लिए। वो कैसे वार्म होते हैं? These eggs are warmed by the heat of the sun. उनके जो eggs होते हैं वो सन की गर्मी से गर्म रहते हैं। तो यानी वो ग्राउंड पे, यानी मिट्टी में कह सकते हैं आप, मिट्टी में eggs देते हैं वो, और वो उनके ऊपर बैठते नहीं है खुद, वो सूर्य की, सूरज की गर्मी से वो eggs गर्म रहते हैं। ऐसे ही हम क्रोकोडाइल्स के बारे में बात करेंगे। Crocodiles they dig shallow pits in river banks to lay their eggs. जो क्रोकोडाइल्स होते हैं, जो रिवर्स में रहते हैं, वो क्या करते हैं, वो रिवर्स के पास मिट्टी में, गहरी मिट्टी में गड्ढे बना देते हैं, गहरे गड्ढे बनाते हैं और उनमें अपने eggs देते हैं।
And when babies hatch out of these eggs, crocodile digs away sand and sets them free. और फिर जब इन eggs में से babies हैच आउट निकलने शुरू हो, निकलते हैं तो क्रोकोडाइल्स क्या करते हैं, वो जो मिट्टी होती है उस मिट्टी को हटा देते हैं और babies को फ्री कर देते हैं, यानी babies को फिर वो फ्री कर देते हैं और वो babies कहाँ जाते हैं, वो रिवर में चले जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से रेप्टाइल्स भी eggs देते हैं। Now let's talk about insects. All insects lay eggs. जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं वो भी eggs ही देते हैं। Insects like grasshoppers and cockroaches have three stages in their life cycle. हम सभी ने कॉकरोच कभी ना कभी देखा ही है, चाहे हमने अपने घरों में देखा हो या कहीं बाहर देखा हो। तो ये जो ग्रास हॉपर्स होते हैं या कॉकरोचेस होते हैं, इनकी लाइफ साइकिल में कितनी स्टेजेस होती हैं? तीन स्टेजेस होती हैं। The baby cockroach is known as a nymph. तो सबसे पहले कॉकरोच ने अंडे दिए, फिर उन अंडों में से बेबी कॉकरोच निकले जिसे क्या कहते हैं? Nymph. It shed its skin several times and changes into an adult. Shedding of old skin is known as molting. तो जब फिर ये उसके बाद अंडे देने के बाद निम्फ निकला उसमें से, और ये जो निम्फ होता है ये बहुत बारी अपनी स्किन छोड़ता है, शेड यानी वो स्किन उतरती है उसकी बहुत बारी, और फिर वो धीरे धीरे बनता है एक एडल्ट कॉकरोच। तो ये जो प्रोसेस होता है जिसमें ये स्किन उसकी झड़ती है उतरती है, इस प्रोसेस को कहते हैं मोल्टिंग। ठीक है, तो ये तीन स्टेजेस होती हैं कॉकरोच की और ग्रासहॉपर की लाइफ साइकिल में। कॉकरोच में सबसे पहले कॉकरोच ने अंडे दिए, फिर उन अंडों में से बेबी कॉकरोच निकला जिसे निम्फ कहते हैं, और फिर निम्फ ने धीरे धीरे अपनी स्किन छोड़ते छोड़ते वो क्या बन गया, एक एडल्ट कॉकरोच। अब कोई और इंसेक्ट जैसे कि butterfly और हाउस फ्लाई होते हैं, उनके में, उनकी लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होते हैं। तो यही मैंने यहाँ लिखा है, other insects like the butterfly and house fly have four stages in their life cycle. मैं आपको समझाती हूँ butterfly के बारे में। The female butterfly lays eggs in clusters on the underside of a leaf. तो जो फीमेल butterfly होती है वो बहुत सारे eggs देती है। कहाँ पे जाके देती है? लीफ, लीफ के नीचे, अंडर साइड सेफ प्लेस होती है, वहां पे जल्दी से कोई और इंसेक्ट को वो eggs दिखेंगे नहीं, इसलिए वो सेफ प्लेस में लीफ के नीचे जाके बहुत सारे eggs देती है। And then each egg hatches into a larva that looks like a worm. और ये हर एक एग ये किस में बदलता है, किस में हैच होता है? एक लार्वा में।
जो एक वॉर्म जैसा, कीड़े जैसे दिखाई देते हैं वो। और इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें कहते हैं कैटरपिलर। तो एग हैच होते हैं कैटरपिलर, ठीक है। अब ये कैटरपिलर कैसे सरवाइव करते हैं? It eats leaves and grows quickly. जो कैटरपिलर होते हैं वो लीव्स खाते हैं, जिन लीव्स में वो पैदा हुए हैं उन लीव्स को खाते हैं वो, और जल्दी जल्दी बड़े होने शुरू होते हैं। After some time the caterpillar stops eating and forms a shell called cocoon around its body. This stage is known as pupa. तो अब क्या होता है, कुछ टाइम बाद जो कैटरपिलर होता है वो खाना छोड़ देते हैं, ठीक है, वो लीव्स नहीं खाते, वो एक शेल सा फॉर्म कर लेते हैं अपनी बॉडी के आसपास। पूरा जो कैटरपिलर होता है वो अपनी बॉडी के आसपास एक शेल सा फॉर्म करते हैं, उस शेल को कहते हैं कुकून, ठीक है। और ये जो स्टेज होती है Lifecycle की, ये कहलाती है प्यूपा। अब इसके बाद क्या होता है, inside the cocoon the caterpillar slowly changes its shape. अब कुकून के अंदर धीरे धीरे जो कैटरपिलर होता है वो अपनी शेप चेंज करता रहता है। क्या बन जाएगा वो? After a while the pupa burst and an adult butterfly comes out. कुछ टाइम बाद ये जो कुकून है, ये जो बर्स्ट हो जाता है ये, और एक एडल्ट butterfly बाहर आती है, ठीक है। तो ये चार स्टेजेस होती हैं butterfly की Lifecycle में। आइए एक डायग्राम के थ्रू दोबारा से हम इन स्टेजेस को देखते हैं। ये है Lifecycle of a butterfly। सबसे पहले एक एडल्ट butterfly ने ये एग दिया, बहुत सारे एग देती हैं, मैं एक एग लेके आपको समझा रही हूँ। उन्होंने लीफ के नीचे एक एग दिया, फिर ये एग कुछ टाइम बाद क्या बन जाता है, ये बन जाता है कैटरपिलर, ठीक है। अब ये कैटरपिलर खाता रहता है, लीव्स को खाता रहता है, फिर कुछ टाइम बाद वो खाना छोड़ देता है और अपनी बॉडी के आसपास क्या बना लेता है, कुकून बना लेता है, ठीक है। इस स्टेज को कहते हैं प्यूपा, या जैसे इधर एक ये वर्ड लिखा हुआ है क्रिसलिस, ये भी कहते हैं इस स्टेज को। और फिर धीरे धीरे ये कुकून के अंदर अपनी शेप बदलनी शुरू करता है और इसमें से क्या बाहर निकलते हैं, एक butterfly, ठीक है, butterfly निकलती है बाहर। और butterfly धीरे धीरे क्या बन जाती है, फिर से एक एडल्ट butterfly बन जाती है और वो eggs देती है, फिर वो eggs कैटरपिलर की शेप लेते हैं। ऐसे कर करके क्या हो जाता है, ये Lifecycle butterfly की चलती रहती है। तो देखा कैसे एक कैटरपिलर जैसी दिखने वाली चीज कितनी सुंदर बन जाती है, बाद में एक butterfly बन जाती है।
तो स्टूडेंट्स ये हमने पढ़े Animals that lay eggs. ठीक है, अब आखिरी में मैं आपके साथ कर रही हूं इस चैप्टर के important questions. Let's see question number 1. The yellow substance in the middle of egg is called as dash. तो जो एग के बीच में जो येलो सब्सटेंस होता है उसको क्या कहते हैं? उसे कहते हैं yolk. Next, birds sit on the eggs to keep them warm. This process is known as, birds अपने eggs के ऊपर बैठते हैं उनको वार्म रखने के लिए। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं incubation. Cluster of frog eggs is known as, क्या कहते हैं इन्हें? frog eggs के क्लस्टर को स्पॉन। ठीक है, fish के एग्स के क्लस्टर को भी स्पॉन ही कहते हैं। Which one of these is not a mammal? इनमें से कौन सा मैमल नहीं है? Is it whale, crocodile, monkey और डॉग? It is crocodile. ठीक है, मैमल तो सीधा यंग वंस को, बच्चों को पैदा करते हैं, बल्कि क्रोकोडाइल जो होता है वो पहले अंडे देता है। Egg of butterfly hatches into a larva. This is called as dash. जो butterfly का एग होता है वो लार्वा में हैच आउट होता है। इसको क्या कहते हैं? इसे कहते हैं caterpillar. And the last question is, caterpillar forms a shell called cocoon around its body. This stage is called as dash. Stage को जिसमें कैटरपिलर अपनी बॉडी के आसपास एक कुकून बना लेता है, शेल बना लेता है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं प्यूपा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा chapter reproduction in animals. I hope आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ आ गया है। इस चैप्टर को अच्छे से पढ़िए and do watch my other videos and share my channel and my videos with your friends and family. Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.